हेलो गाइज, वेलकम तो थी ओफीशल यूट्यूब चैनल अफ मेधा और मैं एक वीडियो के बाद फिर अगली वीडियो लेकर वापस आ गया हूँ मैं आपका समर्थ सर और स्वागत है आपका मेधा के ओफीशल यूट्यूब चैनल मेधा रीडिफाइन पर हम लोग क्लास टेंथ का चाप्टर ट्रांगल्स कर रहे हैं अगर आप देख पा रहे हैं and we have already covered three full-fledged lectures on this chapter जहां हम लोगोंने सारे थिरन, सारे congruvency के criteria, सारे congruvency के postulates and CRT के तक्रीबन-तक्रीबन 95% सवाल हम लोगोंने लगा लिये हैं कुछ 22-25 सवाल हम लोगोंने अल्रडी triangles पे लगा दिये हैं लेकिन जैसा कल की वीडियो में आपसे मैंने वादा किया था कि मैं लेकर आने वाला हूँ वो सवाल जो तवाही मचाएंगे triangles में जो लगता है कि triangles में ये कैसे लगेगा थोड़ा मुश्किल है थोड़ा non-NCRT वाला सवाल है थोड़ा out of the box logic है वो सारी चीज़े और उन सारे सवालों को हम लोग बहुत आसानी से करेंगे जितना मुझे याद है और जितने slide के preparation के दौरान मुझे याद है तो वो सवाल बहुत important है कोशिश करेंगे कि 40 मिनिट में वो 10 से 11 सवाल हम कर दें ठीक अल्रेडी हम लोग 3 वीडियो में पूरा चाप्टर फुल फ्लजेट कवर कर चुके है मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों ने उसको in length देखा होगा बहुत ध्यान से मेरे साथ copy pen लेकर वो चीज़ लगाई होगी so I can expect that and without any further delay let's kill the problems जो triangles में आपको करते हैं तबाह उनको हम तबाह करेंगे हम और आप मिलकर ठीक लेकिन उससे पहले share करिए, subscribe करिए, comment करिए, bell icon hit करिए अपने दोस्तों को बताईए हमारे चैनल के बारे में अगर आपको हमारी वीडियो और हमारा content और हमारा method of teaching पसंद आ रहा हो बास शुरू करते हैं 10 सवाल और उन 10 सवाल को बहुत आसान तरीकों से मैं आपको basic तरीके से बताऊंगा कि वो सवाल हम कैसे figure out कर रहे है अब मेरे ख्याल से आपको recap देने की जुरूरत है नहीं वो तीन वीडियो आप देख लिजेगा आपके पास description icon में वो आ रहे होंगे what we are going to start today is those very good problems just give me a moment हम लोगोंने I guess ये कल किया है बिलकुल ये भी कल किया आखरी सवाल ये किया था जिन लोगोंने lecture 3 ये पार्ट 3 देखा होगा उनको अंदागा होगा कि हम लोगोंने आखरी सवाल ये किया था कल जिसमें हम लोगों CF add कर रहे थे BF और EC में और दोनों triangle को RHS से congruent prove कर रहे थे आज का पहला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा refocus कर रहा होगा तो माफ करियेगा लेकिन बहुत अच्छा सवाल है सारे सवाल बहुत अच्छा सवाल है शुरू करें कौन है आपके साथ समर्थ सर शुरू कर रहे हैं आज की बाग पार्ट नमबर 4 वो सवाल जो करते हैं बच्छों को परिशान उनको हम आज परिशान करेंगे सवाल पढ़िये ABC is an isosilist triangle with AB is equal to AC and BD is equal to CE okay and BD and CE are two medians show that BD is equal to CE दूसरी बात आज मैं वो सारे सवाल लेकर रहा है हूँ जिन मैं maximum तौर पे पांचे सवालों में diagram नहीं है हम diagram का construction भी करेंगे आधी बात आपको उससे ही समझ में आ जाएगी हम diagram का construction ही करेंगे आधी बात आपको उससे ही समझ में आ जाएगी ठीक शुरू करें चले ABC is an isosilist triangle with AB is equal to AC and BD is equal to CE are two medians ठीक है आईए पहली बात शुरू करतें कलर लेते हैं वाइट let's draw the triangle ABC एक isosilist triangle है दिया हुआ है perfect ABC is an isosilist triangle with AB is equal to AC perfect ठीक है जी and BD and C here it's two medians perfect बनाते BD एक median CE दूसरा median diagram दिख रहा है आप लोगो बिल्कुल यह दोनों medians है अब median क्या करता है कल भी सवाल इस पर आए median क्या करता है median opposite side को equal हिस्तों में बाटता है तो eventually क्या हुआ कि मैं लिख दूँगा आपके लिखो कि already मैं बहुत dash use नहीं करना चाहता हूँ ठीक अब हमको क्या प्रूफ करना है कि BD is equal to C हमको प्रूफ करना है कि यह median बराबर है बहुत बढ़िया सवाल है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया सवाल है आईए बहुत अच्छा सवाल है ठीक मैंने कल भी आपको बोला है जिन चीजों को बराबर प्रूफ करना आप वो ट्रांगल जूढ़िया जिनके वो हिस्से है वो ढूढ़िया वो ट्रांगल तो सिंपल सी बात है अब हमारे पास इन ट्रांगल A, B, C मैं पहले आपके लिए सारी चीज़े लिख दे रहा हूँ A, B is equal to A, C given है आइससलिस्टर अंगल है पर्फेक्ट ठीक है जी B, D और C, E दो मीडियन से B, D, C और मीडियन से पर्फेक्ट सर कोई दिक्कत जी नहीं पक्का पक्का चले अगर B, D और C, E मीडियन है आरांग से देखके बताईगा अगर B, D और C मीडियन है तो क्या A, D और D, C बराबर नहीं है अगर D, A, D, B, D मीडियन है तो क्या इसको दो equal हिस्तों में नहीं बाट रहा है मैं बना दे रहा हूँ डबल डाश क्या equal हिस्तों में नहीं बाट रहा है Since B, D is the median So A, D is equal to D, C बराबर, perfect ये बात समझ गए, पक्का, ठेक Since C is the median अगर C median है तो ये A, A, B को दो equal हिस्तों माट रहा है मतलब A is equal to E, B, perfect sir बहुत चीज़े मिल गई है ये लिख सकते है कि नहीं इतनी बात समझ में आए कि नहीं आए अब मुझे प्रूफ करना है दोनों medians बराबर है तो मैं वो दो triangle pick करूँगा जिसके वो medians हिस्से है वो ध्यान रखना है So what we are picking is What we are picking is triangle A, B, D in triangle A, B, D and triangle A, B, D जिसका वो median A, B, D और A, C, E मुझे क्या प्रूफ करना है B, D is equal to C, प्रूफ करना है ठीक, B, D is equal to C, प्रूफ करना है बढ़ियां आओ जरा A, B, D उठाओ A, B, D और A, C, E क्या A, B, D और A, C, E में A, B, और A, C, E बराबर है कि नहीं है A, B is equal to A, C, बराबर है कि नहीं भाई शिरुवात में दिया इससे से लिस्ट आंगल है कि वेन है, बहुत बढ़ियां क्या दोनों में бचों A है कि नहीं क्या दोनों में बचों A है कि नहीं अब मैं आपसे यह उम्मीद कर सकता हो ना कि आप इतना सोच सकते, क्योंकि हम लोग ने तीन भात full-fledged lecture टीट कित हैं, इतना सोच सकते तो हट गया क्योंकि एक एंगल मिल गया है, तो या तो अब S A S है, या A S है, या A S है, यही तीन हो सकते हैं, आइए देखते हैं, अब मुझे आप एक बात बताईए, A E, ये एक साइड मिला है और A D, इसमें एक साइड मिला है, अगर A B और B C बराबर हैं, बहुत ध्यान से स होगे तो उसका अधा बराबर है भाई, 1 is equal to 1 होगा, तो अगर A B is equal to A C बराबर है, तो क्या मैं नहीं बोल सकता हूँ, A E is equal to A D, आराम सोच के बताए, यहां साइड में लिख रहा हूँ, सिंस A B is equal to A C, तो can I not write half of A B is equal to half of A C, and half of A B is nothing but A E, half of A C is nothing but A D, can I not write this that A E is equal to A D, लिख सकता हूँ, कि नहीं आराम सोच के बताए, बिलकुल लिख सकते हूँ सर, तो A E is equal to A D, रिजन भी लिख रहा हूँ, halves of equal sides, कल भी मैंने यह लिखा था, बहुत बढ़ियां, आजाओ, क्या मिला, क्या मिला, side angle side, side angle, मैंने तोड़ा नहीं है आपके लिए triangle, side angle side, आप ऐसे भी देख लीजे, side angle side, A B और A C के बीश में angle A है, और इसके बीश में बहुत simple सी बात है, तो ऐसे इस क्राइटीरिया से triangle A B D is congruent to triangle A C E, किस से S A S से वच्चों, किस से S A S से, कैसे भूल सकते हैं C P C T, भूल सकते हैं क्या C P C T, नहीं भूल सकते हैं, भूलना ही नहीं है, क्या हो जाएगा, यहीं तो प्रूफ करना था, that B D is equal to C E C P C T, बहुत अच्छा सवाल है, दो triangle pick करना इसमें खेल हैं, C P C T, B D is equal to C E, आपको इसमें दिख्यों होगा, यहीं दोरों medians से प्रूफ करने से, B D is equal to C, चिक, बात समझ गए, medians का एक तो आपको समझ होनी चाहिए, कि आधे में बाटता है, दूसरा फिर आपको दो कॉन से triangle pick करने, उसकी बात important है, वो ध्यान रखेगा, तो what we have picked is A B C D and A C E, A B और A C already पराबर था, angle A, angle A common, और अगर कोई दो पूरे side पराबर है, तो उनका आधा भी पराबर होगा, तो A D और A E पराबर होगा, ऐसे ऐसे प्रूफ होगा, बहुत सिंपल सा सवाल था, मुश्किल लग सकता है, लेकिन मुश्किल है नहीं, ठीक, non NCRT का सवाल मोटा मोटी कोशिश करें कि मैने एक्जेंपलर से कही अच्छा-च्छा सवाल लिया, another very good problem, बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत जादा, in the figure, D and E are the points on the side BC of triangle ABC, such that BD is equal to C, आपको diagram बहुत अच्छे से दिख रहा है, ठीक है, and AD is equal to AE, show that triangle ABD is congruent to triangle AC क्या प्रूफ करना है, triangle ABD is congruent to triangle AC, बहुत बढ़िया सवाल है, अगर मैं बता हूँ, इसको मैं नहीं लिखूंगा step, मैं आपको ऐसे बता सकता हूँ, मैं आपको बिना step लिखे सवाल बता सकता हूँ, इतना classic सवाल है, ठीक, लेकिन हम लिखेंगे, क्योंकि आपको paper में लि या ABD और ACE congruent है, बहुत आसानी सोच जाएगा, ठीक, अब आप मुझे एक बात बताईए, और मैं आपके लिए पहले diagram में कर रहा हूँ, फिर मैं लिख दूँगा वो बात, ठीक, अगर AD और AE बराबर है, तो बच्चों क्या ये angle नहीं बराबर होगा? आराम से सोच के बता बराबर हैं, तो ये दोनों angle बराबर होगा, अब फिर एक बात कर रहा हूँ, अगर ये बराबर है बच्चों, तो फिर क्या ये और ये नहीं बराबर होगे? क्या ये और ये नहीं बराबर होगे? मैं लिखूँगा भी सब स्टेप पे, मैं आपको सिर्फ अभी figuratively बता रह ये बराबर, ये बराबर, ये बराबर, ये बराबर, ये बराबर, बीच का included angle बराबर, ऐसे ऐस से बच्चों की तरह ये सवाल हो रहा है, but we'll be writing it, so in triangle, हमको जो चीज प्रूफ करनी है, ये प्रूफ करनी है, लेकिन जो चीज पहले हम लिख रहा है, वो एक important बात है, now, पह Since AD is equal to AE, ये दिया हुआ है, ठीक है जी, तो आप मुझे बताइए, क्या angle ADE is equal to angle AED होगा की नहीं होगा, angles opposite to equal sides, to equal sides, बच्चों वाला सवाल है, बच्चों वाला सवाल है, दरना नहीं है, ठीक, पक्का, पक्का, अब अगर मैं दोनों साइड, क्या ये मैं कर दूँ? आप इतना समझ सकते हैं, दो equal चीजों को 180 में से घटा हूँ, तो सेम बात आएगी ना, 180 minus angle ADE is equal to 180 minus angle AED कर सकता हूँ की नहीं कर सकता हूँ, दो equal चीजों को मैंने एक constant में से घटा दिया, 180 में से, is it not going to be same? बिलकुल, भाई अगर 3 is equal to 3 था, तो मैं 5 minus 3 is equal to 5 minus 3 लिख अब आप आईए, 180 में से जब ADE घटाओगे तो क्या आएगा, ADB आएगा की नहीं, आप दिख रहा है की, 180 में से ये घटाया तो यही तो आया बच्चों, यही आया ना, so this is nothing but angle ADB and this is nothing but angle AEC, is it or not, please have a look on this and let me know, क्या ये बात समझ आई की नहीं, यही इस तवाल का crux है, अ चिक, पक्का, चलो, अब उठाओ जो तो ट्रांगल में बात करनी है, अब तो खेल असान है, इंट्रांगल ABD and triangle ACE, सब कुछ आपके सामने है, AD is equal to AE given, given, बिलकुल, AD is equal to AE given, बिलकुल, angle ADB is equal to angle AEC already proved above, बिलकुल, BD is equal to CE given, BD is equal to CE given, side, angle, side, side, angle, side, कौंसर criterion, SAS, triangle A, B, D is congruent to triangle A, C, E, किस criterion से SAS, अगर आप देख पार रहोंगे तो बहुत साले सवालों में, यह सबसे important criterion में से, side, angle, side, तग्रिवन, तग्रिवन, 50-60% सवालों में एक राइटेरिया यूज हो रहा है, और इस्तमाल हो रहा है, तो बहुत important है, ठीक, the click in this problem was identifying कि 180 में साब को घटाना है, क्या मुझे रुकने की जरुरूरत है या मैं आगे बढ़ सकता हूँ, बढ़ जाओ सर, आजाओ, बहुत बढ़ हिया सवाल, फिर, again a very good problem, सारे सवाल में बहुत classic लेकर आया हूँ, ठीक, ठीक, बहुत अच्छा सवाल है, ये भी बहुत, ये भी देख के करने वाल सवाल है, CD is an equilateral triangle formed on side CD of a square, perfect, ABCD, ठीक है जी, show that triangle AD is congruent to triangle BC, आप पहले diagram में figure out कर लीजे, आपको क्या congruent prove करना है, फिर उसी पर हम बात आगे बढ़ाएंगे, आप पहले ये figure out कर लीजे कि आपको क्या prove करने है, फिर उसी पर बात आगे बढ़ाएंगे, simple सवाल है, बहुत easy सवाल है, परशान मत होईएगा, it's quite an easy problem, do not get worried by this, CD is an equilateral triangle, ठीक है, ये जो नीचे वाला पूरा triangle है, CDE equilateral है, ABCD square है, दो बहुत prominent figures दे दिए, आधा खे लिवाई खतम हो गया, चलें, आइए लिखते हैं, शुरू करें, क्या prove करना है, A, D, E और B, C, E congruent है, ये prove करना है, बिल्कुल prove कर देंगे, refocus मत करो, चलो, now we have square ABCD, तो पहले square की जो जो खासियत होती वो लिख लो, क्या खासियत होती square की, सारे side बराबर, सारे angle 90, सारे side बराबर, सारे angle 90, पक्का, तो ठीक है, A, B is equal to BC, is equal to CD, is equal to DA, perfect है, एक फाथ ये है चुकी square है, ठीक, और angle A is equal to angle B, is equal to angle C, is equal to angle D, 90 degree सब कुछ, ये दूसरी constant बात है, बहुत बढ़िया, और एक क्या बहुत prominent figure दिया है, equilateral triangle CDE, equilateral triangle CDE, equilateral triangle भी एक बहुत खास triangle है, सब कुछ बराबर होता है, क्या क्या बराबर है, DE is equal to EC is equal to CD, all are equal, और कुछ सर, बिलकुल, बताओ, और क्या बराबर है, angle CDE, is equal to angle DEC, is equal to angle ECD, सब मिला के 60 degree, equilateral triangle की एक खासियत होती है, कि नहीं होती है, कि सारे angle 60 degree, सारे side E, equal square की क्या खासियत होती, सारे angle 60, 90 degree, सारे square, सारे angle 90 degree, सारे side बराबर, पक्का, चले, सवाल खतम, सवाल खतम, अब मैं बना रहा हूँ, आपके लिए diagram में, अब आप मुझे बताइए, कि ये angle 90 है, बिल्कुल सर, ये angle 60 है, बिल्कुल सर, कोई दिक्कत हो तो बताइए, कितना हो गए ये angle, 150 नहीं हो गए दोनों मिला के, भाई ये 90, ये 60, ये 90, ये 60, angle मिल गया, ये side है square का, ये side है square का बराबर जी, ये side है, equilateral triangle का, ये side है, equilateral triangle का बराबर जी, diagram देखके इतना डर लगेगा न, कि ये क्या है सवाल, कुछ नहीं है सवाल में, पिछले दोनों सवाल से भी असान है, ठेक, so in triangle ADE and triangle BCE, ठेक, first thing is AD is equal to BC side of square, देखे, मैं एक चीज़ बताओं कि सवाल समझना एक बात है, लेकिन उसको paper में उतारना, जब कोई examiner paper check करता है, तो वो ये मान के चलता है कि उसको कुछ नहीं पता है, उसको कुछ नहीं पता है, ठेक, जब उसको कुछ नहीं पता है, ठेक, जब उसको कुछ नहीं पता है, तो you have to write down everything that you are thinking in your brain, else it would not be possible, एक सकेंड दरफ में चेक कर लें नहीं है, मैंने माइक वही लगाया है, जो मैंने off किया, ठेक, on ना, is it on, ठेक, it is on, it is on, I was checking कि माइक वही है, वो दूसरा बाल तो नहीं लगाया, ठेक, AD is equal to BC square का side, perfect, already हमने proof कर दिया that angle ADE और angle BCE बराबर है कि नहीं है, बिल्कुल बराबर है, angle ADE is equal to angle, sorry, angle BCE, or, or, oh, ADE is equal to angle BCE, that is nothing but 60 plus 90 degrees, oh no, that's 150 degree each, या आप मेरे कहादब समझ गयों के बात ही, मुचे लेखने की ज़र होती है, तीसरी बात, D और EC बराबर है, D is equal to CE, sides of equilateral triangle, बहुत बढ़िया, side, angle, side, side, angle, side, कितना यूज करोगे ये criteria, triangle ADE is congruent to triangle BCE, S, A, S, सच बताईए, सवाल में कुछ भी था क्या, डरने लाएक, कुछ भी था क्या सवाल में डरने लाएक, I guess नहीं, बहुत straightforward सवाल है, बढ़ें आगे, बढ़ें आगे, बढ़ें आगे, बढ़ें आगे, बढ़ें आगे, पक्का, आजाओ, if the bisector of an angle of triangle also bisets the opposite side, अच्छा जी, if the bisector of an angle of a triangle also bisets the opposite side, prove that the triangle is isosceles, पहले बनाते हैं, पहले एक triangle बनाते हैं, ये क्या कह रहा है, इसके बारे में जानते हैं, फिर बात करेंगे, if the bisector of angle of triangle also bisets the opposite side, इसको लेते हैं, A, इसको लेते हैं, B, इसको लेते हैं, C, एक angle का bisector opposite side को भी bisect कर रहा, अच्छा ठीक है जी, ठीक, दिखाई देर है, दिखाई देर है, ये कह रहा है, कि इसका जो angle का bisector नहीं, ये और ये, ये opposite side को भी bisect कर रहा है, ये बात given है, आप समझेए पहले, if the bisector of an angle of a triangle also bisets the opposite side, इसको मैं D ले ले रहा हूँ, ये जो AD है ना, उसने angle a को bisect किया और उसके opposite वाले side bc को भी bisect किया, इसका कहने का मतलब, ये और ये angle बराबर, ये और ये side बराबर, हमको क्या proof करना है, कि ये triangle isosellase है, हमको क्या proof करना है, triangle isosellase मतलब a b is equal to a c, बहुत simple बात है, simple बात है लेकिन इस सवाल थोड़ा से tricky है इसलिए tricky है थोड़ा से सवाल क्योंकि इसमें आपको फिर कुछ और नहीं दिया है आईए दरा देख ले ASS एक तरीका हो सकते तो मैं पता कैसे proof कर आदमी क्या सोचेगा आदमी सोचेगा भाई ये ये बराबर है ये अंगल ये अंगल बराबर है ये साइड कॉमन एप्रूफ कर दो कौन से क्राइटीरिया में fall कर रहा है कौन से क्राइटीरिया में fall कर रहा है नहीं कर रहा है कहा है डबल से नहीं है बच्चों डबल से इसलिए सवाल ट्रिकी हो गया अगर double SA criteria होता तो इस सवाल तुरंत हो जाता ये side ये side बराबर, ये side common, ये angle ये angle SSA से proof कर देते, क्या करें? है ही नहीं criteria तो क्या करें sir? और सोचते हैं आओ और सोचते हैं आओ ISSLS proof करने के लिए मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ कि आपको ये दोनों angle बराबर प्रूफ करने पड़ेंगे तो फिर opposite side से बराबर प्रूफ हो जाएगा, ठीक? तो वही सोचना पड़ेगा, simple है लेकिर इसमें एक trick है, आपको एक construction करना पड़ेगा कराओ, चलो हम क्या कर रहे हैं? कि एक construction कर रहे हैं DE and equal to AD we are constructing DE equal to A and then joining this let me draw a dotted line then joining this C ठीक, एक construction करना पड़ेगा बच्छो एक construction करना पड़ेगा, sorry एक construction करना पड़ेगा, ये सवाल इसलिए इंपॉर्ट है, ठीक? नाव, हम को जो प्रूफ करना है the triangle A, B, C is isosilis, ये प्रूफ करना है which eventually means कि A, B is equal to A, C प्रूफ करना है perfect G हमको कुछ given है, बिल्कुल क्या angle B, A, D is equal to angle C, A, D ये हमको given है, ठीक है बाइसेट कर रहे हैं, और कुछ given है, बिल्कुल क्या B, D is equal to D, C given है ठीक है ठीक, चले हैं अब लेकिन हमने एक construction किया हमने क्या construction किया, एक construction किया construct D, E equal to A, D construct D, E equal to A, D, ये और ये बराबर ये construction करना है, और फिर join E, C join E, C join E, C ठीक, चलो, बढ़िया join E, C, अब क्या कर रहे हैं ये और ये triangle तो congruent prove नहीं कर पाए अब ये triangle और ये triangle पिक कर रहे हैं जो नेया triangle बनाया है now in triangle A, B, D A, B, D and triangle A, B, D and triangle D, E, C, E, C, D E, C, D triangle E, C, D ठीक, बताओ कुछ है बताओ कुछ है, बराबर बिल्कुल सर, ये और ये बराबर बिल्कुल, ये और ये बराबर बिल्कुल, और तीसरा साइड तीसरा साइड बच्चों, नहीं है क्या करें, अरे वहिया vertically opposite कैसे भूल गए vertically opposite कैसे भूल गए नहीं भूल सकते, गाईस नहीं भूल सकते नहीं भूल सकते vertically opposite so, intra-angle A, B, D and C, E, D ये, E, C, D जो भी है ठीक, हमारे पास क्या क्या है B, D is equal to D, C गिवन है, बिल्कुल angle B, D, A is equal to angle C, D, E vertically opposite बहुत देर बाद इस्तमाल हुआ इसलिए भूल गया, भूल नहीं सकते और, A, D is equal to D, E construct किया है construct किया है side, angle, side side, angle, side कितना इस्तमाल होगा triangle A, B, D is congruent to triangle E, C, D S, A, S rule से बहुत बढ़िया है यहां से अब तो बहुत समझ गया होंगे ठेक triangle A, B, D और यह congruent हो गया जी, बिल्कुल ठेक मतलब यह और यह side जो है, वाइट से कर सकता हो न यह और यह side बराबर हो गया बिल्कुल हुआ सच बताइए, हुआ की नहीं हुआ हुआ की नहीं हुआ अच्चो, बिल्कुल हो गया तो क्या बोल सकते हो A, B is equal to E, C, C, P, C, T C, P, C, T Any problems Any problems guys So let me know If there is any problem Let me know I guess it's not a problem कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए अब भी कुछ बात निकल कर आई Sir, A, B और E, C तो हो गया लेकिन हमको यह और यह प्रूफ करना है यह कैसे प्रूफ किया जाए हमारे पास A, B और E, C बराबर आ गया मैं कोशिश यह कर रहा हूँ कि मैं E, C को A, C के बराबर प्रूफ कर दूँ इसको हम लोग 1 लिख लेते हैं मैं कोशिश यह कर रहा हूँ कि इसको इसके भी बराबर प्रूफ कर दूँ फिर चुकि यह इसके भी बराबर और यह इसके बराबर होगा तो फिर हम दो लोग equal proof कर देंगे अब आप सोचिये और मुझे बताइए कि अगला step क्या हो सकता है quickly लेकिन time जादा नहीं लगाना सवाल में जल्दी सोचिये और बताइए अगला step क्या हो सकता है think guys ठेक अब already हम लोगों ने a, b और e, c बराबर proof कर दिया है a, b और e, c बराबर proof कर दिया है सोचिये कोई angle मिल रहा है क्या आपको जिससे कि ये बराबर हो जाए किसी तरीके से कोई angle मिल रहा है क्या जिससे ये बराबर हो जाए आप मुझे एक बात बताओ इसमें ये वाला angle और ये वाला angle पहले से बराबर, इसका तो भी कुछ इस्तमाली नहीं किया, ये तो इस्तमाल करना, ये और ये बराबर है कि नहीं है, बिलकुल है सर, अब अगर ये और ये बराबर है, इन दोनों के CPCT की वज़़े से, ये और ये भी बराबर हो गया, मैं पहले यह तो अंगल BAD, अंगल BAD, BAD is equal to angle DEC CPCT, है की नहीं सच बताओ, है की नहीं सच बताओ, भाये यह अंगल और यह अंगल बराबर CPCT से हुआ, यह अंगल इसके बराबर था, यह अंगल इसके बराबर था, तो यह अंगल इसके बराबर हो जाए कि नहीं, and already we know that angle BAD is equal to angle CAD we already know that it is given शुरुवात में BAD और CAD गिवन है सच बताईए अगर ये इसके भी बराबर हो गया ये इसके भी बराबर हो गया तो क्या मैं नहीं बोल सकता हूँ कि ये इसके बराबर है angle DEC is equal to angle CAD लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकते हो बहुत important बात मिल गई बच्चो बहुत important अब ये और ये भी बराबर हो गया खेल खतम ये और ये बराबर है तो ये side और ये side बराबर हो गई क्यू? क्यू? क्यू बराबर हो गई? sides opposite to equal angles are equal so this is also equal ये भी triple dash कर दो ये भी बराबर है भाई ये और ये angle बराबर हो गया तो ये और ये side बराबर हो गई बहुत simple सी बात है यही से बात आगे बढ़ा रहा हूँ so since angle DEC is equal to angle CAD therefore EC is equal to AC sides opposite to equal angles equal angles perfect इसको मानने हम equation number 2 इसको मानना था equation number 1 AB EC के भी बराबर है EC AC के भी बराबर है तो from 1 and 2 AB is equal to AC बोल सकते हो की नहीं add कर दूं क्या page add कर दूं क्या page ठीक क्या आया था? EC is equal to AB equation 1 बना आया था EC is equal to AC equation 2 आया तो from 1 and 2 क्या बोल नहीं सकते हो AB is equal to AC मैंने आपको भी सोचने का मौका दिया है मैंने आपको भी सोचने का मौका दिया है बहुत अच्छा सवाल है आ गया तो thank me construction is important ये और ये triangle congruent prove किया CP CT से फिर ये और ये proof किया ये और ये CP CT से अल्रेडी हो गया चुकि ये इसके बराबर है ये इसके बराबर था तो फिर ये इसके बराबर हो गया फिर ये और ये बराबर हो गया तो eventually आप देख रहे है तीन डाश के side में लगा है इस पे इस पे इस पे यह और यह बराबर हो गए सवाल खतम बहुत अच्छा सवाल, time लगा है तो लगने दीजे सवाल बहुत अच्छा है क्योंगी construction instruction करना है आई कैसा समझ गया होंगे आराम से confusion होगा तो pause करके देखिएगा आईए bisectors of angle B and C of an isosilis triangle with AB is equal to AC intersect each other at O BO is produced to meet at M prove angle MOC is equal to angle ABC बहुत अच्छा सवाल है ये भी थोड़ा सा tricky है लेकिन बहुत अच्छा सवाल है हम करेंगे diagram नहीं बनाया हूँ, diagram आप मेरे साथ बनाएंगे ABC पहले एक triangle बनाओ बनाओ sir थोड़ा बड़ा triangle बनाते हैं कोई कई सारी चीज़े है अंदर ठेक क्या है the bisectors of angle B and C bisectors of angle B and C कहा meet कर रहा है O पर perfect ठेक है जी और बताओ BO is produced to point M BO is produced to a point M तो यही होगा M I guess यही होगा M यह मिटा दो इसका काम नहीं है इसका काम नहीं है इसका काम नहीं है यह रहा हो अब बना आपको यह बना यह डाइग्राम है ठेक यह और यह angle बराबर है यह और यह angle बराबर है क्योंकि bisectors ठेक हमको क्या प्रूफ करना है that angle M O C is equal to angle A B C यह मैंने ख्याल से congruency, congruency के सवाल ने बहुत basic criteria of triangle पर सवाल है आईए देखते हैं ठेक I guess वैसे हो जाएगा क्या proof करना है ABC मुझे इतना मुश्किल लग नहीं रहा है, सवाल बहुत असानी से हो जाना चाहिए ठेक अब आप मुझे बताइए कि मुझे proof करना है यह angle is equal to उपर वाला angle ABC, अच्छा है पूरा ABC हो जाएगा, it's not a big deal it's not a big deal I guess हो जाएगा, ठेक, चले so intraangle आप अब यह क्या है BM, या आप हो सकते हैं bisector है ना, तो मैं कुछ चीदे लिख रहा हूँ आप मुझे बताइए का वो चीदे सही है की नहीं है ठेक है angle ABO is equal to angle OBC लेख सकता हूँ यह और यह बराबर है, दिखा भी दिया मैंने, ठीक है सब बिलकुल, और angle ACO is equal to angle angle, angle ACO is equal to angle OCB perfect G ठेक है, यह दो चीदे दी हुई है MOC proof करने न, मुझे लगते external angle angle वली बात प्रूव हो जाएगी तो आराम से बताइएगा मैं क्या angle ABC को यहां से, ABC क्या है ABC पूरा angle है क्या यह इसका double है की नहीं है क्या यह इसका double है की नहीं है तो मैं लिख सकता हूँ न triangle ABC is equal to twice of angle OBC आराम से सोचो और मुझे बताओ Can we write this or not twice of angle OBC भाइस कर आदा है तो double हो जाएगा ठीक है सर ठीक, अब मुझे एक बात बताओ मुझे यह चीज़ प्रूव करनी है न बहुत असानी से होगे एक छोटी क्लास की बात ठीक है यह और यह क्या मुलते है यह eventually यह और यह कुछ और दिया है bisectors of angle isosilis triangle है बहुत बढ़िया एक सबसे important बात isosilis triangle है ABC is isosilis बहुत बढ़िया खेली खतम isosilis triangle है इसका मतलब यह और यह side बराबर ठीक है मतलब यह और यह angle बराबर angle ABC is equal to angle ACB or not बिलकुल सर पक्का पक्का समझ गया बात यह angle और यह angle पूरा बराबर है ठीक है जी half of angle ABC is equal to half of angle ACB होगा की नहीं आराम से सोची और बताइए बिलकुल होगा सर कोई दिक्कत जी नहीं ABC का आधा angle क्या है ABC का आधा angle क्या है angle OBC perfect ACB का अधा angle क्या है angle OCB perfect बहुत important चीज निकाल कर ले आया हूँ आपके लिए ठीक angle OBC और angle OCB बराबर हो गए यह और यह बराबर हो गए एक छोटी क्लास की बात बहुत अराम से क्या यह angle क्या यह angle क्या हमको प्रूफ करना MOC external angle है की नहीं triangle के लिए है की नहीं तो क्या यह angle आप लोग ने छोटे क्लास में पढ़ा जी external angle is always equal to the sum of two other interior angles other two क्या यह MOC इसके और इसके बराबर होगा की नहीं होगा इसके और इसके बराबर होगा की नहीं होगा बताइए ठीक now angle MOC is exterior angle इसमें congruency use ही नहीं होगा exterior angle of triangle OBC so cannot we write MOC is equal to angle OBC plus angle OCB लिख सकते हो की नहीं आराम से बताऊए यह छोटी क्लास में this plus this is equal to this यह पढ़ा है exterior angle at the third vertex is equal to the sum of two interior angles at the other two vertex बिलकुल बोल सकते हो sir अभी उपर एक चीज लखिए OBC और OCB बराबर है लिखी है तो क्या अगर मैं OCB को OBC से replace कर दूँ तो दिक्कत है बिलकुल नहीं तो angle MOC is nothing बट angle OBC plus angle OBC जी बिलकुल आजाओ sir खेल समाप्त हो चुका है twice of angle B OBC यह बात आई की नहीं बिलकुल angle MOC twice of angle OBC हुआ की नहीं twice of angle OBC क्या पुरूफ कर चुका हूँ already शुरुवात में ABC तो क्या यहां से बोल सकता हूँ angle MOC is angle ABC के बराबर की नहीं सच बताईए बहुत अच्छा सवाल है congruency criteria पे नहीं लेकिन सवाल में खेलना है और सवाल आएगा क्यों आएगा isosilis triangle का logic use हो रहा है isosilis triangle के theorem triangle में है तो यह मत सोचे congruency नहीं है तो नहीं आएगा सवाल आएगा आ सकता है ठीक क्योंकि use हो रही भाई चीज simple सी बात बहुत simple है देख के करने वाला सवाल है यह और यह side बराबर है तो यह पूरा angle और यह पूरा angle बराबर है अगर यह पूरा angle और यह पूरा angle बराबर है तो इनके आधे-ाधे बराबर होंगे ठीक है अब अगर ये और ये बराबर हो गया तो इस triangle को देखो गये तो ये angle इन दोनों का exterior angle है बिलकुल इन दोनों का sum इस exterior angle के बराबर होगा जी बिलकुल तो मतलब अब फिर मैंने यहां पर लिखा MOC is equal to OBC plus OCB क्योंकि मैं already proof कर चुका हूँ कि ये और ये बराबर है तो मैंने replace कर दिया OBC से twice of angle OBC आ गया twice of angle OBC is nothing but पूरा angle क्योंकि उसका आधा है वो मैं already आपके लिए लिख चुका हूँ वो मैं already आपके लिए लिख चुका हूँ if a line through P parallel to BA meet BC at Q जिन सवालों मैं आपको लग रहा हूँ typical सवाल है pause करके अराम से देखिए का मैं बहुत लंबा रुकूंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी ठीक P is a point on biceptor of angle ABC perfect if the line through P is parallel to BA ठीक है जी meet BC at Q ठीक है जी prove that BPQ is an isosist triangle बहुत सवाल है ठीक angle ABC पहले बनाओ angle ABC बनाओ diagram नहीं लाया हूँ जान बूच के diagram नहीं लाया हूँ जान बूच के P is a point on the bisector of angle ABC bisector बनाओ मनाओ P यहाँ कहीं कोई point है बिलकुल ठीक सारे diagram पढ़ पढ़ के बना रहा हूँ if line through P is parallel to BA meet BC at Q एक line है P के थूँ पास रही ही वो parallel है BA के ठीक है ऐसे बनाओ ऐसे बनाओ parallel क्या दिक्कत है ऐसे बनाओ क्या meet कर रही है BC को कहाँ पे Q पे ठीक है जी क्या proof करना है BPQ isosist triangle है prove हो गया प्रूफ हो गया है ही ने कोई BPQ isosist ये प्रूफ करना है BPQ isosist फिर से दवाल पढ़ लिजे P is a point on bisector of angle ABC bisector ये है मतलब ये और ये angle बराबर ठीक है जी ठीक इस पे कोई-कोई point P है P से एक parallel line draw की AB के जो BC को जाके Q पे meet कर रही है आपको बताना है BPQ isosist angle है अब आप मुझे बताएंगे कि बात क्या हो रही है चले बहुत सिंपल सवाल है बताइए अगर भाईया पहले classes में इस्तेमाल हो ये और ये parallel है बना दे रहों पहली class पहले lecture में इस्तेमाल हो है बिलकुल Now since AB is parallel to PQ तो angle ABP is equal to angle BPQ alternate interior angles guys भूल नहीं सकते है बच्पन का साथ ही है ठेक पक्का अब ABP already इसके बराबर था था की नहीं ठीक है जी equation 1 लिख दो लिख दो सर already ABP is equal to angle PBQ क्यों? क्योंकि BP जो है वो bisector है BP bisects ठीक है equation 2 बहुत बढ़िया from 1 and 2 क्या लिख सकते हो बच्चों ये इसके बराबर है ये इसके बराबर है तो क्या लिख नहीं सकते हो angle BPQ is equal to angle PBQ बिलकुल लिख सकते हो कौन से triangle के angle है BPQ में ये और ये बराबर हो गए तो ये भी इससे बराबर हो गया फिर कौन से side ये और ये side बराबर हो जाएंगे ठीक नाव N triangle PBQ या BPQ कुछ भी लिख लो जो प्रूफ करना है क्या ही फ़र कोट करना है BPQ angle BPQ is equal to angle PBQ already proven therefore BQ is equal to PQ तो ये side और ये side बराबर होगी ना opposite side BQ is equal to PQ sides opposite to equal angles therefore guys therefore guys triangle BPQ is an isosilis triangle सोचना है कुछ कुछ सोचना है बिलकुल नहीं बहुत बढ़ी सवाल दिख गया था bisector है parallel है interior alternate फिर ये दोनों बराबर isosilis हो गया तेजी से आगे बढ़ो बढ़ो बहुत बढ़ियां सवाल ये भी one of my favorites in triangle ABC D is a midpoint of side AC such that BD is equal to half AC so that ABC is a right angle triangle बहुत बढ़ियां आईए diagram बनाईए triangle ABC मैं कुछ इस तरीके से बना रहा हूँ क्योंकि मुझे right angle proof करना है तो मैं आपके लिए ये बना रहा हूँ अभी लेकिन मैं लिख नहीं रहा हूँ ये right angle है ठीक और कभी कभी तो परशान करता ही है ABC ABC नहीं अभी प्रूव अभी नहीं लिख रहा हूँ right angle है proof कर दूँग right angle है क्या बोल रहा है D is a midpoint on side AC ठीक है D यहाँ कहीं midpoint on side AC ठीक है BD is equal to half AC बहुत बढ़ी हाँ show that ABC is an equivalent right angle triangle बदाईए कुछ सोचना है बिलकुल नहीं क्या बोल रहा है D midpoint on side AC का D is midpoint of AC तो क्या AD is equal to DC नहीं होगा गाईस और क्या AD अगर यह midpoint है तो यह और यह बराबर और यह दोनों इसके आधे हैं are nothing but half of entire AC है की नहीं आराम से सोचे बताईए है बिलकुल कुछ और दिया है बिलकुल BD भी half AC के बराबर है अरे शबाश अरे शबाश ठेक तो मतलब यह भी बराबर है यह तीनों बराबर है यह तीनों बराबर है फिर आईससिलस ट्रांगल वाली बात होगी मतलब यह दोनों आईससिलस ट्रांगल बन गए यह भी आईससिलस बन गया अगर यह बराबर है और यह बराबर है क्या मैं इसको X लिख दू और इसको X लिख दू तो कोई परहेज है नहीं जी बिलकुल क्या मैं इसको Y लिख दू और इसको Y लिख दू तो क्या कोई परहेज है जी बिल्कुल नहीं अब कुछ तो कर दिया अब पूरा ट्राइंगल आपको दिखाई दे रहा है बिल्कुल लिख दू मुलिए फिर से लिख देता हो चलो इंट्राइंगल BDC BDC BD is equal to DC therefore angle DBC is equal to angle DCB को हमने X मान लिया जी बिल्कुल इंट्राइंगल उपर वाले में देख लो ABD क्या बराबर है BD is equal to AD जी बिल्कुल ठीक है क्या-क्या बराबर हो जाएगा angle ABD और BAD angle ABD is equal to angle BAD वैसे मैंने आपके लिए डाइग्राम में बना लिया है क्योंकि आप मैं वहीं से यूज करूँगा मैं ये statement बहुत दादा यूज करूँगा ने पूरे ट्राइंगल ABC में बच्चो angle A प्लस आंगल B प्लस आंगल C 180 होगा angle some property होगा की नहीं होगा बिल्कुल होगा सर angle A कितना है Y है सर angle B कितना X प्लस Y है सर angle C कितना X है सर 180 बहुत बढ़िया 2Y प्लस 2X 180 जी विल्कुल 2 कॉमन लेलू लेलो सर Y प्लस X कितना 180 काट दू काट दो सर Y प्लस X 90 क्या प्रूज करना था बच्चो क्या प्रूज करना था that angle B या angle ABC now angle ABC is nothing but X plus Y and that is nothing but 90 degree hence we have proven this a very important सवाल लेकिन बहुत सिंपल सवाल है आ सकता है ये सब सवाल ये सब सवाल आ सकते है ध्यान रखिएगा प्लीस बढ़े आगे बढ़ो आखरी तीन सवाल bisectors of angle B and C of an isosilist to angle ABC with AB is equal to AC intersect each other at O show that external adjacent to angle ABC is equal to angle B and C हो जाएगा ये भी बहुत मुश्किल सवाल नहीं है bisectors of angle B and C of an isosilist to angle पहले बना लते हैं ABC बनाओ diagram आप पढ़िये मैं diagram बना रहा हूँ आप सवाल पढ़िये तेजी से थोड़ा तेज जाएंगे आकरी तीन सवाल speed up करना है ABC isosilist to angle B and C का bisector O पे मीट कर रहा है जी बिलकुल चलो बहुत बढ़िया मतलब ये और ये बराबर है ये और ये बराबर है ठेक और कुछ show that external to ABC अच्छा यह मैं इसको नीचे लिखता हूँ तो मुझे यही प्रूफ करना है ये प्रूफ करना है ये बढ़ा आंगल इसको D लिख लेते है इसको D लिख लेते है ये external angle जो है ठेक ये जो external angle आपको देख रहा है ये प्रूफ करना है BOC के बराबर है इसके बराबर है आओ आओ देखा जाए क्या हो सकता है बताव, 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 क्या किया जाए, ऐसिमपल हैं, यह सवाल कर चुके है, बहुत सिमपल है, कुछ हैं इसोचलस ट्रreng Griffle है यह इसेड़ क्या है, इसोचलस ट्रंगल है बिल्कुल, AB is equal to AC है, बिल्कुल तो angle B is equal to angle C हो जाएगा, बिल्कुल Half of angle B is equal to half of angle C हो जाएगा, होगा, होगा, बिल्कुल इसका अधा, इसका अधा बराबर होगा, बिल्कुल यह सब काम हम कर चुके है, यह सब काम हम कर चुके है Half of angle B क्या है, यह लिखते हैं तो हाँ, angle OBC is equal to angle OCB, perfect, ठेक, वन, अई बताता हूँ, सब कुछ बता रहा हूँ, ठेक, और एक चीज, और एक चीज, कि ये पूरे angle twice of OBC भी वो बात में लिख दूँगा, ये triangle पकड़िये triangle BOC, triangle BOC में, आराम से सोच के मुझे बताईएगा, कि angle OBC plus angle OCB plus angle BOC 180 होगा की नहीं होगा, वह ये प्लस ये triangle तो बन रहा है, 180 होगा, बिलकुल, तो 180 को क्या लिख, angle BOC को यहां से क्या लिख सकते हो, 180 माइनस, 180 माइनस, angle OBC plus angle OCB लिख सकता हूँ, लिख दो कोई दिक्कत, जिये ही, OBC और OCB बराबर है की नहीं है, बच्चों, आराम से सोच के बताईए, OBC और OCB बराबर है की नहीं, बिलकुल है, तो क्या मैं replace कर दूँ इसको, angle OBC plus OCB को भी OBC लिख लूँ, क्योंकि यह वाला side यूज़ करना है, इसलिए कर रहा हूँ, ठीक, तो क्या मैं angle BOC को लिख सकता हूँ, 180 minus twice of angle OBC, बिलकुल, कोई दिक्कत, जी नहीं, यहां तक बात सबको clear है, पक्का, भई आधा, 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 अगर यह पूरा बराबर, तो इसका आधा, आधा, बराबर, ट्रैंगल में angle सम लगाए है, और वो बात कर ले, ठीक है, अब आजाओ, यह angle क्या है, यह line पर ही तुम angle बन रहा है, यह line पर ही तुम angle बन रहा है, तो क्या नहीं बोल सकते हो, angle ABD is nothing बट, भई यह 180 में से इतना ही तो घटा रहे हो, 180 में से यही angle prove करना है यह और यह बराबर prove करना है 180 में से इतना ही तो घटा रहे हो और यह क्या है बच्चों क्या यह पूरा angle इसका double नहीं है angle OBC का बिल्कुल है so can we not say 180 minus twice of angle OBC same बात तो है angle ABD यह जो है 180 में से इतना ही तो घटा रहे हो बिल्कुल हो गई बात बात सोच है यह भी यही है क्या बोल नहीं सकते हो BOC is equal to angle ABD बिल्कुल बोल सकते हो भाई कोई दिक्कत नहीं यही proof करना था दिया नहीं है लेकिन external angle adjacent to ABC external angle adjacent to ABC यही है ठीक external angle adjacent to ABC यही है पक्का बहुत च्छा सवाल है ABCD is a quadrilateral in which AB is equal to BC and AD is equal to CD so that BD by 6 both angles ABC and ADC यह सवाल हम कल कर चुके है मैं diagram बना रहो पूरा नहीं करूंगा यह सवाल हम कर चुके है ठीक यह सवाल हम कर चुके ABCD is a quadrilateral AB और BC बराबर है बनाओ पहले ABCD quadrilateral बनाओ quadrilateral kite बना दिया क्या बनाने तो कोई दिक्कत थोड़ी है ABCD क्या दिया है AB और BC बराबर है AB और BC बराबर है और क्या दिया है AD और CD बराबर है देख के ही नहीं लग रहा है तो diagram थोड़ा अच्छा बनाओ जब देख के लग नहीं रहा है तो बनाओ थोड़ा अच्छड़ाई ग्राम अभी भी नहीं लग रहा है लेकिन आप मान जाईएगा ठीक, अभी भी नहीं लग रहा है लेकिन है बराबर ठीक, चला AD is equal to CD, ठीक है, show that BD by 6, both the angles both the angles ABC और वो बहुत असान है यार yeah ये तो कुछ सवाल ही नहीं बचा, क्या सवाल है क्या मैं ये सवाल किया है हमको प्रूब जो करना है वो प्रूफ करना है कि इन दोनों को 200 कर रहा है हम है आङा है सब्सक्ताइब यह करा हूँ कि कल करचुके हैं बाई पहले आप इन दोनों ट्रांगल को congruent proof कर दो, आ जाओ, इन ट्रांगल ABC ये है, इन ट्रांगल ABC और ट्रांगल ADC, ठीक, ABC और ट्रांगल ADC, एक सेकंड लेकिन तो मुझे कुछ और देखना है, एक सेकंड, ABC, कौन सा ट्रांगल पिक किया जाए, ये और ये पिक करने क्या ABD और ये, हाँ, बहुत हाँ, नहीं नहीं, सीधे हो जाएगा, आई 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 आई, गिव मी ए मोमेंट को कि मुझे पिक करना है जहां से मैं congruent से पिक करूँ, ठीक, इन ट्रांगल ABD, डाइग्राम आप देखना है, ABD और CBD, ABD, एन ट्रांगल CBD, ABD, CBD, चल, बढ़िया, कुछ बराबर हो तो बताओ, ये ट्रांगल पिक किया हूँ और ये ट्रांगल पिक किया हूँ, ये बराबर, ये बराबर, ये common, ठीक, AB is equal to BC, गिवन जी बिलकुल, और AD is equal to CD, जी गिवन बिलकुल, ठीक, AB और BC गिवन है, AD और CD गिवन है, और बताओ, BD BD common BD BD common बड़े देर बाद इस्तेमाल हुआ triangle ABD is congruent to triangle CBD SSS criterion बहुत देर बाद इस्तेमाल हुआ कल इस सर्गे के सवाल किये थे अब मुझे आप आराम से सोच के बताईए ठेक ये भूल जाएगे इसका काम ही नहीं है ये फाल तुम मनाए हम लोगों ने ये ओल्रेडी कॉंप्रिकेट कर रहा है अब आप मुझे बताईए अगर ये दोनो triangle congruent हो गए तो क्या ये angle और ये angle बराबर नहीं है CPCT क्या ये angle और ये angle बराबर नहीं है CPCT बोल सकते हो ना भाई is equal to angle CDB CPCT बना दिया हमसे मैंने डाइग्राम में आप समझ गयोंगे है की नहीं है कौन बाट रहा है बराबर में कौन बाट रहा है बराबर में BD कौन बाट रहा है बराबर में BD बाट रहा है की नहीं बराबर में so कौन decide कर रहा है कौन बाइसेक्ट कर रहा है और यह किसको बाइसेक्ट किया है आंगल ABC को और आंगल ADC को बहुत सिंपल है कर बहुत सवाल किया है फाल तु मैंने दो अलग ट्रियंगल कोई काम नहीं था यह पिक करो यह पिक करो ठेक्ट बढ़ें आगे यह हमग दे दू क्या यह हमग दे दू क्या कर दो सर चलो इतने किये तो एक और O is a point in the interior of a square ABCD such that OAB is an equilateral triangle so that OCD is a useless triangle square ABCD बनाओ बनाओ सर square ABCD आखरी सवाल patiently देखेगा सबसे अच्छे सवालों में से एक है O कही पे एक point है यहाँ पे A A क्या है फ़िल OAB O A हा लेते हैं B हा लेतें C हा लेतें D हा लेतें तब ही दिखेगा हूँ थिक OAB equilateral triangle है बहुत बढ़िया और OCD prove करना इस तो इस triangle है मतलब ये ये बराबर है ये और ये प्रूफ करना है बराबर है आजाओ आजाओ बहुत simple बहुत simple guys बहुत simple बताओ बोलो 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 जल्दी come on quickly सब कुछ दिया हुआ है square ABCD है बिलकुल सर बिलकुल है सर ठेक क्या प्रूफ करना चाह रहे हो आप बताओ क्या प्रूफ करना चाह रहे हो मुझे तो नहीं पता मुझे पता है सर क्यों नहीं पता है मुझे बिलकुल पता है क्या दिक्कत है आप मुझे एक बात बताईए कि मैं ये दोनों ट्राइंगल पिक कर लू ये और ये वाले ठीक, पहले लिख दिता हूँ इसकोएर ABCD है मतलब AB is equal to BC is equal to CD is equal to DA खेर ये हर बार लिखने की दूरत नहीं है और equilateral triangle OAB है तो क्या मैं बोल सकता हूँ OA is equal to OB is equal to AB इतना लिख दू कोई दिककत बिलकुल, ठीक है, समझ गया, पक्का, चलो मुझे क्या प्रूफ करना है कि ये isosilis triangle है मतलब OC और OD बराबर प्रूफ करना है ठीक, चलो, ये प्रूफ करना है OCD, मतलब OC is equal to OD प्रूफ करना है, एक मिनिट में हो जाएगा कौन से दो triangle उठाओगे, आप बताओ मैं बताओ कौन से, क्या आप बताओगे, मैं बताताओ इन triangle AOD and triangle BOC this and this, जिसके ये पाट पहले बोल चुका है वो जिसको बराबर प्रूफ करना है, वो वाले triangle उठाओ ठीक, कुछ बराबर है, बिलकुल OA is equal to O B पराबर है OA is equal to O B पराबर है, है ठीक, क्या है, sides of equilateral triangle ठीक, और बताओ, AD is equal to BC पराबर है sides of square सर्ट, triple S मिलेगी क्या triple S तो नहीं कर सकते, क्योंकि वहीं तो side पराबर प्रूफ करना है, आजाओ, अल्रेडी ये ये उज़ कर चुके है ये 60 degree है है, equilateral triangle है ये 90 degree है तो बच्चों ये कितना होगा 30 degree होगा की नहीं होगा आराम सोच के बताए भाई, ये पूरा 90 square है ये equilateral triangle is 60 तो this angle will be 30 or not ये 60 degree है, बिलकुल ये पूरा कितना है, 90 degree जी बिलकुल, तो ये कितना होगा 30 degree, जी बिलकुल angle बीच में लिखता हो कौन सा angle है, angle OAD is equal to angle OBC 90 minus 60 that is 30 degree each बराबर congruent प्रूब होगा है कि नी side, angle, side side, angle, side triangle AOD is congruent to triangle BOC SAS दिखाई दे रहा है, बिलकुल therefore OD is equal to OC therefore OCD is isocellus triangle बहुत classic सवाल बहुत बढ़िया सवाल सच बिताई, मुश्किल हुई? नहीं वही, एक अलड़ी एक में यूज कर चुके Equidator का side square 90 minus 60 90 minus 60 उसमें 90 plus 60 किया था इसमें 90 minus 60 किया 11 सवाल कुछ मुश्किल था? नहीं एक-एक सवाल break किया कि नहीं? बिलकुल important है सारे सवाल वो जो 25-27 सवाल पहले कराएं हैं ये जो 11 सवाल आज कराएं हैं ये lecture बहुत ध्यान से देखेगा ठीक? और आखरी बात आज की A very big thank you for watching this chapter ये मुश्किल चैप्टर है अच्छे से वीडियो देखेगा we have completed this in length आसान से NCRT RD exemplar सब के सवाल आपको करा दिया हैं प्लीज जन से देखेगा that's it from my side मिलता हूं आप से अगले lecture में comment section में बताएं क्या शुरू करू? quadrilateral शुरू करू? या lines and angles शुरू करू? जो आप बोलेंगा वो शुरू करूंगा तब तक के लिए see you take care bye bye thank you so much and do like share and subscribe we will keep bringing the quality content to you यह हमार आप से बादा है thank you bye